नमस्कार, मैं हूं Juhi Verma और आप देख रहे हैं Bhaskar Hindi. एक विजुअल है जो पूरे दिन भर से सारी टीवी स्क्रीन्स पर, सारी न्यूज में छाया हुआ है। ये विजुअल है एक महिला का, गुलाबी साड़ी में महिला नजर आ रही है और अचानक इस पर कुछ गुंडे हमला करते हैं। ये तो गनीमत है कि महिला के आसपास चंद लोग थे जो उसे बचा लेते हैं। ये वीडियो उत्तर प्रदेश के Lakhimpur खीरी का है, जहां पर ये samajwadi party की समर्थक महिला ब्लॉक प्रमुख के जो नामांकन भरा रहे थे उसकी कार्रवाई में शामिल होने जा रही थी और इस बीच उस पर यह हमला हुआ। इल्जाम लगा है योगी सरकार पर। इल्जाम ये लगा है कि जिन लोगों ने ये हरकत की वो योगी सरकार के गुंडे हैं। ये साफ तौर पर इल्जाम लगाए हैं उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav ने, जिन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ली और ये दावा किया कि ये योगी सरकार के गुंडे हैं जो दूसरों को रोकने के लिए इस तरह की हरकत को अंजाम दे रहे हैं। तमाम सारी बातें भी हुई कि योगी सरकार में कानून व्यवस्था खराब है। इस बीच एक ट्वीट बहुत ज्यादा चर्चाओं में रहा और ये ट्वीट था Pappu Yadav का, जिन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि Akhilesh Yadav तुमसे ना हो पाएगा। Pappu Yadav का ये इशारा इस तरफ था कि samajwadi party खुद वहां सत्ता में रही है। पहले मुलायम सिंह ने यूपी की सरकार संभाली, Akhilesh Yadav उसके बाद सूबे के मुखिया रहे। उसके बावजूद यह हालत है कि samajwadi party ऐसी घटनाओं पर कुछ नहीं कर पा रही। उस पर तंज कसा Pappu Yadav ने। Pappu Yadav samajwadi party से भी नेता रहे हैं और अब अपनी एक अलग पार्टी बना चुके हैं। लिहाजा ये ट्वीट Akhilesh Yadav को नागवार गुजरना ही था। Akhilesh Yadav ने जवाब भी दिया भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसमें, और Akhilesh Yadav ने साफ कहा कि ठीक है, मुझसे ना हो पाएगा, पर यूपी में बदलाव जरूर आएगा। ये जो घटना है ये बहुत ज्यादा इसको कैश कराने की पूरी कोशिश है। न सिर्फ samajwadi party बल्कि कांग्रेस भी इस घटना पर बहुत ज्यादा आपत्ति जाहिर कर रही है। एक महिला नेता से सरेआम इस तरह की गुंडागर्दी करना, बदसलूकी करना निहायती नागवार है। सिर्फ राजनीतिक दलों के लिए ही नहीं, एक आम महिला होने के नाते भी हर महिला के लिए ये नागवार है। राजनीतिक रोटियां इस पर सेकने की भरपूर तैयारियां हो चुकी हैं। कांग्रेस की अगर आप ट्वीट्स देखें, लाइन से इसमें ट्वीट्स किए हैं कि ये किस तरह की योगी सरकार है जहां इस एक तरह से महिला पर इस तरह से हमला होता है, उसको अपनी इज्जत बचाकर भागना पड़ता है। क्या कोई और दल की महिला को ये हक नहीं है कि वो किसी चुनाव में हिस्सा ले सके? तमाम सारी बातचीत है। Akhilesh Yadav ने योगी सरकार के कानून पर फिर सवाल उठाए हैं। अभी तक वो महिला कौन थी, क्या है और अब आगे उनकी जो प्रोसेस के लिए वो जा रही थी वो पूरी हो पाई है या नहीं हो पाई है, इस विषय पर कोई खास बातचीत नहीं हुई है। पर Akhilesh Yadav जो मुद्दों की तलाश में थे, इसके जरिए उन्हें एक मुद्दा और मिल गया है, कांग्रेस को एक मुद्दा और मिल गया है। पर जिस लिहाज से योगी सरकार को घेरने की कोशिश की जानी चाहिए थी, उसमें फिलहाल उतनी दमदारी नजर नहीं आती। ऐसे में अगर Pappu Yadav ये कहते हैं कि अखिलेश तुमसे ना हो पाएगा, तो अखिलेश ने जिस दमदारी से जवाब दिया है, क्या वही दमदारी वो अभी चुनाव में दिखाने की स्थिति में आ चुके हैं? ये एक बड़ा सवाल है। नमस्कार।